अध्याय पहला अर्जुन विशाद योग काहा पांडवास्चेव किमकुर्वत संजय द्रित्राष्ट्र ने कहा हे संजय धर्मक्षेत्र रुपी कुरुक्षेत्र में युद्ध करने की इच्छा से एकत्रित हुए मेरे तथा पांडू के पुत्रों ने क्या किया द्रुष्ट्वातु पांडवानेकं व्यूधं दूर्योधनास्तदा आचार्यं उपसंगं म्या राजा वचनमाप्रवि पश्यतां पांडू पुत्राणां आचार्यं महतीं चमूम् व्यूधां दुपद पुत्रेण तवशिष्येण धीमता अत्रशूरा महेश्वासा धीमार जुनसमा युधें युधानों विराताश्चा दुपदाश्चा महाय रठाः दुष्टके तुष्चे किता नहा काशिरा जाश्चा विर्यवान पुरुजित कुंति भोजाश्चा शैव्याश्चा नरपुंगवाहन युधा मन्युष्च विक्रांत फुत्मवजाश्च विर्यवान सवभद्रोद्रवपदेयाश्च सर्वएव महारथाः संजय ने कहा उस समय पांडवों की सेना को अपनी व्यूह रचना में तयार खड़ी देखकर राजा दुर्योधन द्रोणाचार के पास जाकर कहने लगे हे द्रोणाचार आपके बुद्धिमान शिष्च दुरुपद के पुत्र दृष्ट दिम्न ने जिसकी व्यूह रचना की है ऐसी इस विशाल पांडव सेना को आप देखिए इस सेना में बड़े शूर्वीर और धनुर्धारी भीम और अर्जुन जैसे योध्धा योयुधान विराट और महारती दुरुपद दृष्ट केतु चेकितान पराक्रमी काशिराज साथी पुरुजित कुंति भोज और मानवों में श्रेष्ठ शैब्य हैं पराक्रमी युधा मन्यू तथा उत्तम उजा सुभद्रा का पुत्र अभी मन्यू तथा द्रवपती के पांचों पुत्र हैं जो सभी बड़े महारती हैं अस्मा कम्तु विशिष्टा आये तानि बोधा त्विजोत पुतमा नायका ममसैन्यास्या संग्नार्थम्तान ब्रवी मिते भवान भीश्वाष्चका नाश्चा ग्रुपाष्चा समितिन जाया अश्वथ्थामा विकल्नाश्चा सौमदत्ति नथैवचा अन्येच बहवशूरा मदर्थे त्यक्त जीविताह नानाशस्त्र प्रहरनाह सर्वे युद्ध विशारदाह अपर्याप्तं तदस्माकं बलं भीश्मा भीरक्षितं पर्याप्तं त्विदमे तेशां बलं भीमा भीरक्षितं हे ब्राह्मन श्रेष्ठ अब अपनी सेना के प्रमुख नायकों के नाम भी आप जान लें आप स्वैम, भीश्म, करण रण में विजाई कृप, अश्वत्थामा, विकरण तथा सौमदत्त का पुत्र और भी अनेक योध्था हैं जो मेरे लिए प्रान त्याग करने के लिए तत्पर हैं भेश्म द्वारा रक्षित ये अपना सैन अपार है जबके भीम द्वारा रक्षित पांडव सैन सीमित है अज्वत्त प्राइब। प्राइब। यता भागं अवस्तिता अवस्तिता भीश्म बेवा अखिराक्षन तो भवन्ता सर्वयवय। अब आप सब वीर मिलकर सर्वय अयन या सेना व्यूह के द्वारों में अपने स्थान पर जम कर हर एक दिशा से भीश्म पितामः की ही रक्षा करें। तस्यसन जनयन हर्षम कुरू बृत्था वितामह सिवहनादं विनत्योच्ये शंकम्दत्मव प्रतापवां। ततह शंकाश्च भेर्यश्च पनवानक गो मुखाह। सहसैवाब्यहन्यन्त सशब्दस्त मुलो भवत। उसे आनंदित करने के लिए प्रतापी तथा वयव्रिद्ध कुरू योध्धा भीश्म पितामह ने सिंह की भाति गर्जना की और अपना शंक उचे स्वर में बजाया। इसके बाद अनेक शंक भेरियां ढोल नगाले और गोमुख सहसा बजने लगे। इन सब के ध्वने बढ़ी प्रचंड हुई। ततः श्वेतायर अययर यूक्ते महती स्यंदने स्थिताव। माधवः पांधवाश्चयेवाई दिव्यव शंक उप्रदाध्मतुः। पांच जन्यम् रुशीकेशा देवदत्तम् थनन्जया। पॉंड्रम् दत्मव महाशंकम् धीमकर्माव्रुकोदरः। अनन्त विजयम् राजा कुंते पुत्रो युदिष्ठी रहा। नकुला सहदे वश्च सुघोष मनि पुश्पकव। इसके बाद अपने श्वेत अश्वाले विशाल रत में बैठे हुए। कृष्ण तथा अर्जुन ने भी अपने दिव्व शंक बजाये। श्री कृष्ण ने पाँच जन्य, अर्जुन ने देवदत्त, और महापरक्रमी भीम ने अपना महान पॉंड्र शंक बजाया। कुंती पुत्र राजा युदिश्थिर ने अनन्त विजय, नकुल ने सुघोष तथा सहदेव ने मनी पुष्पक नाम के शंक बजाये। काश्यस्च परमेश्वास श्रिखन्दीच महारत था। त्रुष्ट द्योणो विरात श्च सात्यकिष्च परादित था। त्रुपदो द्रौपदे आश्च सार्वशा थितिवी पादिव। सौभद्रश्च महामाहु। शंकान्दध्धु प्रतत था। सगोशो दार्त राष्ट्रानाम। पृद्यानि व्यदारयत। नभश्च कुथिवीं चैव। तुमुलो व्यनुनादयन। अथव्यवस्थितां द्रुष्ट्वार। धार्त राष्ट्रान कपित्वजह। रव्रुते शस्त्र संपाते। धनुरुत्यम्यपान्दवह। महान धनुष्धारी काशी राज, महारती शिखंडी, द्रिष्ट द्युम्न, राजा विराट, अजे सात्यकी, राजा दुपद, द्रुपदी के सभी पुत्रों ने तथा सुभद्रा के महाबाहु पुत्र अभिमन्युने अपने अपने शंख बजाए। इस तुमल शंखनाज से पृत्वी वाकाश गूजने लगे, और द्रितराश्ट के पुत्रों के रिदय, भैसे विदीर्ण होने लगे। तब जिसकी धजापर हनुमान की मूर्ति अंकित थी, ऐसे अर्जुन ने कवरवों को उत्तम द्यवस्था पूर्वक खड़े देख कर, तथा शस्त्रों के चलाने का समय होने पर अपना धनुश उठाया। जिशीके शंतदार वाक्यमिदमार मही पते सेन योर उपायोर मध्ये रथं था पयार में चुदा यावदेतान निरेक्षेहम योद्धुकामा नवस्थितान कैर्मया सह योधव्यम अस्मिन रण समूध्यमे योध्यमा नवस्थितान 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 मागता गो दतरास््रस्थितान नवस्थितान और हे राजा तब उसने रिशकेश कृष्ण से ये शब्द कहे हे अच्छत मेरे रथ को दोनों सेनाओं के बीच में ले जाकर खड़ा कीजिए जिस से मैं उन लोगों को देख सकूँ जो युद्ध के लिए उत्सुक खड़े हैं और जिन के साथ मुझे युद्ध लड़ना है मैं उन सब को देखना चाहता हूँ जो दुष्ट बुद्धिवाले दुर्योधन का इस युद्ध में भला करने के लिए एकत्रित हुए हैं एव मुक्तो हुर्शी केशो गुडा केशेन भारत सेनयोर भयोर मध्ये स्थाप इत्वार थो तमं भीश्मद्रोन प्रमुखत हुद्ध सर्वेशाम जमही ख्षितां उवाज पार्थ पश्येतान समवेतान पुरूनिति संजय ने कहा हेद्रित राष्ट्र अर्जुन के ऐसा कहने पर श्री कृष्ण ने उस श्रेष्ठ रथ को दोनों सेनाओं के मध्य में लाकर खड़ा कर दिया उन्होंने भीश्म, द्रोन और सब राजाओं के सनमुख खड़े होकर कहा कहे पार्थ इन सब इकठे खड़े हुए कुरूओं को देखो तत्रा पश्यत स्थितान पार्थह पित्रून थपिता महान आचार्यान मातुलान ब्रात्रून पुत्रान पौत्रान सखिंस्तथा श्वशुरान सुरुदाश चैवान सेनयो रुभयो रपि तान समीक्ष्य सकंतेयान सर्वान बंधून वस्थितान रुपया परया पेष्टों विशीदन निदम अप्रवी द्रष्टुलेमं स्वजनं क्रुष्ण युयोच्चुं समुपस्थितं सिदन ती मगात्राणी मुखमचा परिशोष्यते वेपथुष्चा शरीरे में रुपहर्षर्ष्चा जायते गांडेवं स्रांसते हस्ता त्वक्चाइवा परिश्चा जायते नचेशतनों ब्यवस्तातु ब्रामतीवाँ चमी मनावाँ इस पर अर्जुन ने दोनों सेनाओं में अपने ही पितामहों, आचार्यों, मामाओं, भायों, पुत्रों, पौत्रों तथा मित्रों को खड़े देखा दोनों सेनाओं में श्वसुर मित्रबंधु भी खड़े थे जब कुंती पुत्र अर्जुन ने इन सब को इस प्रकार खड़े देखा तो उसका कोमल रदय भर आया और वो उदास तथा अत्यंत करुणा पूर्ण मन से कहने लगा हे कृष्ण अपने लोगों को अपने ही साम में युथ के लिए अधीर खड़े देखकर मेरे गात्र शिथिल हो रहे है मेरा मूँ सूख रहा है और मेरे रोंटे खड़े हो रहे है ये गांडीव धनुष भी मेरे हाथों से फिसला जा रहा है और मेरी तचा में जलन हो रही है मैं अब अपने पैरों पर खड़ा नहीं रह सकता और मेरा मन चक्रास आजा रहा है हे केशव अब मुझे सब विपरीत चिन दिखाई दे रहे हैं अपने ही संबंधियों को इस युद्ध में मारने से मुझे कोई भलाई होती नजर नहीं आती ना कांक्षे विजयं क्रुष्ण ना चराज्यं सुखा निचा किम नो राचे न गोविंदर किम हो गई जीविते नवा ये शामर्थे कांक्षितम नो राज्यं भोगा सुखा निचा ते इमे वस्थिता युद्धे प्राणान स्त्यक्त्वा धना निचा आचार्या पितरा पुत्रा सथै वार्च पिता महा मातुलाहा श्वशुरा पौत्रा श्याला संबंधिना सुदधा हे कृष्ण नहीं मुझे विजय चाहिए न राज्य नहीं कोई सुख हे कोविंद हमें राज्य से सुख भोग से यहां तक के जीवित रहकर भी क्या करना है जिन लोगों के लिए हम ये सब राज्य भोग और सुख चाहते थे वे ही सब गुरू, पिता, पुत्र और दादा, मामा, श्वसुर, पौत्र, साले तथा अन्यसंबंधि अपने प्राणों तथा धन मोह को त्याग कर यहां युद्ध में आख़े हैं एतान्म हन्तु मिच्छामि जनतों भी मधु सूदनाय अपन्टर युद को तो यहां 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 गष्वस्द आ गिम्मी में एतान्म हें क्यम्मी एतान्म हन्तु मिच्छाम प्रणाय निहत्यधार्तराण्जान्नाह, काप्रीति स्याज्यनादना, पापमेवाष्ये दस्मान्, हत्वैतानात्ताईनह तस्मान्नारवा द्वयंहन्तूं धार्तराष्ट्रां स्वबांधवां। श्वजनम्, हकत्वं, हत्वा सुखिनःителेर्त्ति स्याम माध्व। हे मतुसूदन चाहे वे ही मुझे क्यों न मारने लगें लेकिन त्रिलोग के राज के लिए भी मैं उन्हें मारने को तयार नहीं हूँ फिर इस पृत्थी लोग के राज के लिए तो कहना ही क्या हे जनार्दन दृतराष्ट के पुत्रों को मारने से हमारा क्या भला होगा इन दुष्टात ताईयों को मारने से तो हमें ही बात लगेगा इसलिए इन संबंधी कवरवों को मारना हमारे लिए योग के नहीं है हे माधव, हमारे ही बंधुओं को मार कर हम किस प्रकार सुखपा सकते हैं। मित्र द्रोहे चपातकं। कथम नगनेय मसमावि, पापा दस्मान निवर्तितुम। कुलक्षय कृतं दोशं। प्रपश्यत भिर्जनार्दन। यद्दिप ये लोग, लोब से भ्रष्ट चित्त होने के कारण, परिवार के विनाश की बुराई और मित्र दोह के पापों को नहीं देखवा रहे हैं। फिर भी हे जनार्दन, हम तो कुल के विनाश का दोश अच्छी तरह जानते हैं। और इस पाप से अलग रहने का विचार हमें क्यों न करना चाहिए। कुलक्षय प्रणश्यन्ति, कुल धर्मा सना दना। धर्मे लश्टे कुलं क्रुच्णं, अधर्मो भिभवा त्युता। अधर्मा भिभवात क्रुष्णा, प्रदोश्यन्ति, कुला स्त्रियाह। स्त्रीशु तुष्टा सुवाश्नेया, जायते मर्ण संकराह। संकरो नरकाय एव, कुलग्णानाम कुलस्यच, पतन्ति पितरो ये शाम, लुप्त पिंडो दखक्रियाह। दोशैरेतै कुलग्णानाम, पर्ण संकरकार कै, उत्साध्यन्ते जाते धर्मा, कुल धर्माश्च, शाश्वताह। कुल के क्षय से, सनातन कुल धर्म जो परंपरा से चला आता है, वो नश्ठ हो जाता है, और कुल धर्म के नश्ठ होने से, पूरे ही परिवार पर अधर्म का प्रभाव पड़ता है। हे कृष्ण, जब धर्म पूरे कुल में व्याप्थ हो जाता है, तो कुल की स्त्रियों में दुराचार प्रवित होता है। जब स्त्रियां दोश्युक्त हो जाती हैं, तब ही विभिन जातियों का दोशित सम्मिश्ण पैदा हो जाता है। हे वाष्णे कृष्ण, वर्ण संकर के कारण कुल घाद की पुरुष पैदा होते हैं, और सारा ही कुल नर्क में पहुँच जाता है। साथ ही पिंड प्रदान तथा जलतरपन आदि धार्मिक संसकार लुप्त होने से पित्रूं का भी पतन होता है। कुल घादकियों के इस वर्ण संकर दोशों के कारण जाति धर्म वकुल धर्म का भी नाश हो जाता है। उत्सन्न कुल धर्मानाम मनुष्यानाम जनार्धन नर्के अनितम वासो भवतित्यन शुष्रूमा। अहो बत महत पापम कर तुम व्यवसितावयम। यत्राज्यसु खलो भेनार हन्तुम स्वजल मुद्यताह। यदिमाम प्रतिकारं अशास्त्रं शास्त्र पानया है। धार्तराष्ट्रा रणे हन्यों सन्मे क्षेमतरम हवे। हे जनार्तन, जिसके कुल धर्म का विनाश होता है, ऐसे मनुष्यों का अवश्य ही नरक में निवास होता है, ऐसा हम सुनते आए हैं। ओ, कितना बड़ा पाप करने का हमने निश्य किया है, कि राज सुख की लालसा से हम हमारे ही भाईयों की हत्या करने पर तुले हैं। इससे तो यही अधिक कल्यानकारी होगा, कि ये शस्त्र धारी दृतराश्ट के पुत्र मेरे बिना शस्त्र उठाए या विरोध किये ही मुझे रणक्षेत्र में मार डालें। एव मुक्त्वार जुनह संखे, प्रथो पस्त उपाविशत, विस्रुज्य सशरम चापम, शोक सम्विग्न मानसह। इस प्रकार रण भूमी में अपना वक्तव्य कहकर, शोक से व्याकुल चित्त होकर अर्जुन ने धनुश्य वबान छोड़ दिये और अपने रत में बैठ कया। इते श्रीमत भगवत गीता सुपनशत्चू, ब्रह्म विद्ध्यायाम योग शास्त्रे, श्री कृष्णार्जुन समवादे, अर्जुन विशाद योगो नाम प्रथमुद्ध्यायह। मनो बुत्यहं कारचित्ता निनाहं। नच शोत्र जिव्वे, नच ग्राण नेत्रे, नच व्योम भूमिल्द्ध्याय। नते जो नवाद्युद्ध्य। चिदानन्द रूप शिवोहं शिवोहं। नच प्राण संदे, नवय पंच वाय। नवासप्त धातुर। नवापंच गोशा। नवाप्पानि पादं। नचो पस्थ पाय। चिदान्द रूप शिवोहं शिवोहं। चिदानन्द रूप शिवोहं शिवोहं। नमे द्वे शरागव। नमे लोब मोह। मदो नईव मे नईव मात्सर्यभाव। नधर्मो नचार्थो नकामो नमुक्षः। चिदान्द रूप शिवोहं शिवोहं। चिदान्द रूप शिवोहं शिवोहं। न पून्यम् न पापं। न सौख्यम् न दूख्यम् न दूख्यम् चिदान्द रूप शिवोहं शिवोहं। चिदान्द रूप शिवोहं शिवोहं। न में मृत्यु शंका न में जाति बेदः। पितानैव मेनैवत मातान जन्मा। न बंधुर्न मित्रं। गुरुर्नैव शेष्यः। चिदान्द रूप शिवोहं शिवोहं। चिदान्द रूप शिवोहं शिवोहं। अहं निर्विकल्पो निराकार रूपो। विभुत्वाच्य सर्वत्र सर्वेंद्रियाण। सदामे समत्वन न मुक्ति न बंध। चिदान्द रूप शिवोहं। चिदान्द रूप शिवोहं। कि अगरें। चिवोहं थे बंध। चिवोहं शिवोहं। यप करते हैं। कि बंध। भूप शिवोहं। यप किवोहं। यथ हैं।